हनुमान चालीसा में वर्णित हनुमान जी के गुण और गुण तो सर्वविदित हैं, लेकिन हनुमान जी के कुछ महान सरल गुणों का उल्लेख यहाँ करना आवश्यक है। हनुमानजी व्याकरण के राजा हैं। वे जानते थे कि कब बात करनी है और विशिष्ट परिस्थितियों में कैसे बात करनी है, ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि संदेश ठीक से संप्रेषित हो। एक घटना तब की है जब हनुमानजी लंका में सीता माता से मिले और राम से मिलने वापस आए। राम सहित हर कोई यह जानने के लिए उत्सुक था कि हनुमान ने क्या पाया और हनुमान जी कुछ भी कह सकते थे, जैसे कि उनकी यात्रा कैसी थी, लंका कैसी थी, सीता माता कहाँ थीं आदि, लेकिन ये उनके लिए चुने गए शब्द थे, धृष्ट सीता, जिसका अर्थ है सीता को देखा। उन्होंने मुझे बताया भी नहीं, उन्होंने सीता से शुरुआत नहीं की क्योंकि राम को आश्चर्य होता कि आगे क्या हो सकता है। उन्होंने कहा कि पहले देखा और फिर सीता। रामायण में ऐसे कई उदाहरण हैं जहां हनुमान अपने शब्दों और वाक्यों में बहुत सावधान और सतर्क रहते हैं, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि किसी भी समय राम परिवार को ठेस न पहुंचे या भ्रम में न डाला जाए। हनुमान जी जैसा समग्रता से कोई नहीं सोच सकता। जय वीर हनुमान, जय बजरंग बली। कमेंट में लिखे जय बजरंग बली, जय श्री राम।